नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आपका एक फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Prakash Rangwala में। दोस्तों आज अपने ब्लॉग में बात करने चल रहे हैं कि जो पेंट मार्केट चल रही है और किस तरीके से चल रही है, क्या आप नया पेंट बिजनेस खोलना सही है इस समय, और किस तरीके से लोग नए पेंट बिजनेस में आए हैं तो कहीं प्रॉफिट हो रहा है, कहीं बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, तो बड़ी हौच पौच लेके बनी हुई है। तो ये क्यों है, क्या चीज़ें हो रही हैं पेंट मार्केट में, बिजनेस में, पेंट बिजनेस को लेके बहुत ग्रो ग्रो अप नहीं आ रहा है, तो क्या कारण है, तो उसी पे चर्चा करेंगे कि जो टॉपिक हमने लिखा है आपकी आज थंबनेल में कि बहुत कठिन है डगर पेंट बिजनेस की, तो उसी पे आज हम लोग चर्चा करेंगे कि क्या किया जा सकता है और क्या चीज़ें एक्चुअल में चल रही है। तो थोड़ा सा उसमें अगर अगर आप पेंट बिजनेस कर रहे हैं या करना चाहते हैं या जो भी चीज़ें हैं अगर उसमें कुछ प्लान कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा फ़ायदेमंद रहेगी और आपको ये समझ में आएगा कि हाँ अभी पेंट बिजनेस करने लायक है कि नहीं है और कितना पैसा लगा है। तो आज हम सबसे पहले बात करते चलते हैं कि पेंट बिजनेस में एक्चुअल में हो क्या रहा है। दोस्तों हो ये रहा है कि सबसे पहले कि जैसे भी पेंट के जो बिज़नेस में जो पेंट के प्रोडक्ट है ना, उसको लेके इतने हौच पौच मचे हुए हैं कि कोई उस प्रोडक्ट को एक सही रेट पे बेचना ही नहीं चाह रहा है। बड़े डीलर छोटे डीलर को नहीं बढ़ने देना चाह रहे हैं, छोटे डीलर उससे छोटे डीलर को नहीं बढ़ने देना चाह रहे हैं। कोई रेट को लेके एक कंपनी का कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है। अक्सर कंपनी ये बोल के अपना छुटकारा पा रहती है कि गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से हम लोग किसी चीज़ की रेट को डिसाइड ही नहीं कर सकते, लेकिन वो ये डिसाइड कर सकते हैं कि कितना हम पेंटर को दे देंगे, कितना हम कॉन्ट्रैक्टर को दे देंगे, ये डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन वो डीलर का प्रॉफिट मेंटेन कराने के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। रेट को लेके इतना हौच पौच है। कई कई ऐसे प्रोडक्ट हैं जो बहुत मार्केट में बिकते हैं, उसका कोई रेट ही नहीं है, खरीद में कुछ आ रहा है, बिक कितना कम में रहा है कि समझ में ही नहीं आ रहा है क्या हो रहा है। दोस्तों होता क्या है कि ना कुछ चीज़ें कि बिल में, जैसे जब हम लोग कंपनी से मटेरियल लेते हैं तो बिल में रेट कुछ आता है। मान लीजिए अगर हमें किसी एक प्रोडक्ट की बात करते हैं तो बिल में मान लीजिए उसकी उसकी जो सब कुछ घटाने के बाद डी पी एल माइनस पाँच percent plus C D V D सब घटाने के बाद अगर उसमें आ रहा है अट्ठाईस सौ पचास रुपये, मान लीजिए मोटा मोटा अट्ठाईस सौ पचास है। अब पता चल रहा है कि वो बिक तो रहा है यार छब्बीस सौ रुपये का, अभी डेढ़ सौ रुपये का, डेढ़ सौ रुपये का लॉस हो रहा है। तो क्यों बताया जाता है कि ये सी एन के थ्रू आएगा, क्रेडिट नोट आएगा और हमारे अकाउंट में आएगा। तो ये बड़ा एक अजीब सा एक वो लगता है कि भाई आज हम जो चीज़ खरीद रहे हैं, भाई देखिए बिजनेस का एक नॉर्मल फंडा ये है कि दस रुपए की चीज़ खरीद रहे हैं तो ग्यारह में हमें बेचना, एक रुपये हमें प्रॉफिट अभी चाहिए, ये नहीं कि हमें प्रॉफिट चाहिए दो महीने बाद या एक महीने के बाद, इस तरीके से। और कौन कैलकुलेट कर पाएगा कि हमने कितने डिब्बे लिए हैं, कितने हमें एक रुपये मिला कि नहीं मिला, ये सब चीज़ें। तो बिल में जो सभी कंपनियों के जो ये बिल आ रहे हैं ना, बिल में जो रेट आ रहा है और हम लोग को जो टी एस ओ के द्वारा, मैनेजर के द्वारा जो कॉस्टिंग बताई जा रही है, वो उसमें फ़र्क रहता है और उसको इतना मिलाना इतना आसान नहीं है। फिर उसके बाद इस मार्केट, इसमें पेंट मार्केट में इतनी ज़रूरत से ज़्यादा पेंट कंपनियाँ इस समय हो गई हैं कि बड़ा ही कंपटीशन का माहौल हो गया है।
Asian, Nerolac, Dulux, Berger, Birla Opus, J K Max, मतलब इतनी कंपनियाँ के हाथ में गिनी भी नहीं जा सकती। और सभी के पास सबसे बड़ी बात की फुल रेंज है। सभी चाहती हैं कि हम बड़े डीलरों को पैच मतलब ग्रिप में लें। एशियन के पास बड़ी मार्केट है, बड़े उसके पास डीलर है, तो वो चाहते हैं कि हम एशियन के डीलर को तोड़ें, तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट लॉस इस तरीके से जो इतनी बड़ी कंपनियां हो गई, इतनी ढेर सारी कंपनियां हो गई कि एक नॉर्मल डीलर को काम करना बड़ा टफ हो जा रहा है। बड़ा मतलब कि वो कितने कंपनियों के साथ काम करे, किसको छोड़े, किसको पकड़े, किसका क्लब करे, किसके साथ लॉयल बना रहे, ये चीज़ें होना बहुत ही मुश्किल भरा काम है। और ऐसा नहीं है कि जो भी कंपनी आ रही है वो कुछ एक दो प्रोडक्ट को लेकर आ रही हैं, भैया उनके पास सबके पास फुल रेंज है। मतलब water proofing, wood coating, emulsion, छः तरीके के इमल्शन अंदर के, छः तरीके के बाहर के लिए वाटर प्रूफिंग हो गया, फ्लोर पेंट, इनामिल, मतलब सारे प्रोडक्ट है, पीयू, और सबको तुरंत बड़ा ही बनना है और सबको बड़ा ही काम कर लेना है। उसके बाद दोस्तों होता है कि हो क्या रहा है कि एक फोकस प्रोडक्ट पकड़ लिया जाता है। मतलब इस महीने उन्होंने देखा कि बरसात का समय है, हमने फोकस प्रोडक्ट कर लिया है डैम प्रूफ को, वाटर प्रूफ जो छत की ज़मीन पे लगाते हैं वाटर प्रूफिंग के लिए। उनको लगता है कि इस बार आप लोगों ने इतनी बारिश होनी है, सबको पूरे घर के वाटर प्रूफिंग कर डालेंगे। तो उनका जो फोकस प्रोडक्ट होता है ना, उसको बेचने के लिए इतना इतना वो प्रेशर हो जाता है डीलर के ऊपर कि उनको मटेरियल लेना पड़ता है, ज़्यादा मटेरियल लेना पड़ता है, लेना तो बहुत फोकस प्रोडक्ट होने की वजह से मटेरियल को लेना पड़ता है। कंपटीशन बहुत बढ़ गया है दोस्तों, इतनी दुकानें खुल गई हैं, इतने डीलर बन गए हैं, छोटे बड़े सभी लोग हो गए हैं, तो कंपटीशन बढ़ गया। सबको लगता है कि हम रातों रात बड़े बन जाएं और किसी भी रेट पे मटेरियल बेचना शुरू कर दें। पेंट कंपनियों का जो भी है ना दोस्तों, एक चीज़ और भी आ रही है कि पेंट कंपनियों को जहाँ तक दिख रहा है उनको केवल अपने सेल से मतलब है और उनके लिए केवल है कि हमारा मटेरियल हमारे यहाँ से निकल के बिक जाए और हमें डीलर से पैसा मिल जाए, बस। उनका कोई फोकस नहीं है कि वो प्रोडक्ट कैसे स्टेबल होगा, वो मार्केट में क्या प्रॉफिट देगा डीलर को, डीलर को प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उनको बस ये रहता है कि मटेरियल बिक जाए, उसमें 200, 300, 500 का टोकन निकले, पेंटर को मिल जाए, काम उनका ख़त्म। डीलर पता नहीं उस जितना टोकन डीलर पेंटर पा रहा है उतना डीलर पा रहा है कि नहीं, इससे उनसे कुछ नहीं नहीं, लेकिन डीलर यहाँ पे पैसे लगा रहे हैं, इतना ज़्यादा वो स्टॉक रख रहा है, सब चीज़ें कोई कंपनी को लेना देना नहीं है इस समय। ज़रूरत से ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा कंपनी का जो है वो पेंटर और कॉन्ट्रैक्टर पे सपोर्ट करना। दोस्तों ये पिछली कई बार हम बोलते चले आ रहे हैं कि ये जो चीज़ें हो रही हैं ना, ये किसी भी पेंट कंपनियों के लिए या पेंट बिज़नेस के लिए बहुत सही नहीं है। होता क्या है कि एक जो पेंट का जो बिज़नेस होता है ना, वो ड्राइव करने के लिए डीलर ही हमेशा आगे रहे हैं। डीलर ही पेंटर को चलाते हैं, डीलर ही डीलर कस्टमर को बताते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट आया है, कितना टाइम देते हैं कि नया प्रोडक्ट है, इसमें पॉलीमर है, इसमें क्या चीज़ है, डीलर ही समझाता है। उसके बाद फिर पेंटर लगाता है। पेंटर के मैक्सिमम पेंटर 80% ऐसे पेंटर है कि जो बहुत ही पढ़े लिखे नहीं हैं, बहुत से ऐसे पेंटर हैं जो कि जिनको टेक्निकल इतनी जानकारी है। हाँ बीस परसेंट पेंटर ऐसे हैं जो एकदम परफेक्ट सबको नॉलेज है उनको, लेकिन एटी परसेंट ऐसे हैं जिनको नॉलेज नहीं, क्योंकि उनके दिमाग में केवल रहता है कि इस बाल्टी में हमें कितना मिल रहा है, उसमें कितना पॉइंट मिल रहा है, जिसमें जितना मिल रहा है वो उसके पीछे भागेंगे। वो किसी भी कंपनी के प्रति लॉयल नहीं बन सकते हैं और ना होते हैं, ठीक है। बट डीलर अगर आप देखेंगे बहुत से ऐसे डीलर दिख जाएंगे पूरे इंडिया में कि कोई 25 साल से एशियन का काम कर रहा है, कोई 50 साल से नेरोलैक के साथ जुड़ा है, कोई बर्जर का 100 साल से डीलर बना हुआ है। मतलब ये चीज़ कहने की बात है कि अगर डीलर लॉयल है तो लॉयल है, बट कंपनी का जो नज़रिया है उनको लगता है कि डीलर के यहाँ से पेंटर लिस्ट ले लो, प्लम्बर वो कॉन्ट्रैक्टर की लिस्ट ले लो, उसके बाद उन पर फोकस करो, हमारा माल तो ऐसे ही बिकेगा। बट ये गलत है, इस पर सभी कंपनियों को सोचने समझने की बहुत ज़रूरत है, नहीं तो ये मार्केट को बहुत ही गलत तरीके पे लेके जाएंगे। दूसरा, बहुत से कंपनियों के काम करने के चक्कर में भी थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। होता क्या है कि अभी नई नई कंपनियां आ रही हैं, डीलर को लगता है कि आज हम अच्छा हमारी मोनोपोली रहेगी, कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि हम नई कंपनियों के साथ करें, अभी कुछ दिन तक तो चलेगा। तो बहुत ज़्यादा कंपनियों के साथ काम करने के चक्कर में बहुत फंड लगाना पड़ता है। पेंट का बिजनेस समय इतना आसान हो गया हो नहीं गया है। एक एक बाल्टी जो बढ़िया महंगी इमल्शन की बाल्टी दस हज़ार बारह हज़ार की बाल्टी आती है, पाँच बाल्टी रख लिया पचास हज़ार का तो मटेरियल ऐसे ही लग गया, ठीक है। अगर दस बाल्टी है तो एक लाख रुपए का माल हो गया, पता नहीं चल रहा है दस बाल्टी में एक लाख रुपए का माल हो गया। तो इसलिए बहुत ज़्यादा कंपनी के काम करने के चक्कर में बहुत फंड लगाना पड़ रहा है इस समय दोस्तों। फिर इसके बाद जैसे कि हम डीलर बन जा रहे हैं और कंपनी हर महीने हर दिन एक ना एक ऐसी स्कीम लेके आ रही है और हर घंटे ऐसी स्कीम लेके आ रही है। ये स्कीम के चक्कर में ज़्यादा माल लेना पड़ जाता है। वो सीधे से लो, टेढ़े से लो, इमोशनल तरीके से लो, लेना है डीलर को तो लेना डीलर को है। फिर उसके बाद उनको माल बेचने के बाद इतना मटेरियल डीलर को लगता है चलो ठीक है हमने पचास बाल्टी ले लिया बिक जाएगा ये। अगर वो नहीं बिक पाया तो पेमेंट की दिक्कत आती है, वो उसका अकाउंट ओडी में चला जाता है, सीडी उसकी ब्रेक हो जाती है। इससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किसी भी कंपनी के लोगों को कोई फ़र्क नहीं, उसकी सीडी मर जा रही है, उनको फिर अपने पैसे की फ़र्क होती है। लेकिन जिस तरीके से जिस चिरोरी करके उन्होंने अपने मटेरियल को बिकवाया है, उन डीलर की दुकान पर रखवाया है, उस चिरोरी के साथ साथ वो डीलरों पे कस्टमर को बता बेचने के लिए इतने इंटरेस्टेड हो नहीं रहे हैं। दूसरा, मार्केट से ना इस समय दोस्तों कस्टमर थोड़ा गायब हुआ है। कोविड के बाद से बहुत सी चीज़ें बदली है, कस्टमर का ट्रेंड बदला है, घर का काम करने का तरीका बदला है, लोगों के पास पैसे की थोड़ी सी दिक्कत है। तो इस वजह से जो पिछले दो तीन सालों से ना एक ऐसा चाम जो होता था पेंट बिजनेस पे, वो अभी थोड़ा सा रुका हुआ है। हो सकता है आगे आने वाले समय में बहुत अच्छा आएगा, बट इस समय कम है। जैसे बड़े बड़े डीलर होते थे, मटेरियल उन्होंने ले लिया और अब वो उस तरीके से नहीं बेच पा रहे हैं, रिटेल अच्छे तरीके से नहीं कर पाते, अपने सारे टारगेट को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। तो इस समय थोड़े कस्टमर मार्केट में इतने इंटरेस्टेड नहीं है पेंट कराने में, या इतना बहुत अच्छा वो नहीं आ रहा है कस्टमर का, तो इससे मार्केट में नहीं है, तो थोड़ा सा अभी वेट एंड वॉच वाली स्थिति है। दूसरा, बड़े काम करने के लिए दोस्तों फंड की ज़रूरत होती है। पेंट का बिजनेस इस समय ऐसा हो गया है कि सभी कंपनियों की एकदम रिजिड होगी। asianpaints का दूसरे दिन पेमेंट आ जाता है, नेरोलैक भी बहुत रिजिड होकर काम करती है, बर्जर भी अब कर रही है कि अभी बहुत लंबी उधारी नहीं मिल रही है। तो फंड की बड़ी डिमांड है। जाहिर सी बात है कि इस समय पैसे मतलब हम मटेरियल ले के मान लीजिए हमने एक टन बिल करा लिया तो हमको दूसरे दिन पैसा देना है, जब दूसरे दिन पैसा देना है तभी हमारी सीडी कैलकुलेट होगी, तभी हम तीसरे दिन हो गया तो हमारी सीडी मर जाएगी। तो इस समय पेंट बिजनेस में बहुत पैसा लग रहा है, आठ दस लाख बीस लाख रुपए कोई बहुत बड़ी वैल्यू नहीं हो रही है एक पेंट बिजनेस के लिए। बड़े बिजनेस करने के लिए बहुत बड़ा पैसे फंड की ज़रूरत हो रही है। और दोस्तों एक चीज़ और भी देखने में आया है कि बड़े डीलर जो ऑलरेडी बहुत साल से इस अपने इस पेंट बिजनेस में है, वो रातों रात बड़ा बनने के चक्कर में और बड़ा बनने के चक्कर में वो इतनी जल्दी बड़ा बनना चाहते हैं कि वो होलसेलिंग शुरू कर देते हैं। और कंपनी का भी क्या है कि मतलब अब एक शहर में एक डिपो है, उसके अंदर 200 डीलर हैं, 200 डीलर के अंदर पाँच ऐसे डीलर हैं जो होलसेलर हैं। अब छोटे डीलरों को लगता है कि होलसेलर से मटेरियल लें कि कंपनी से मटेरियल लें। कंपनी भी फोकस करती है कि बड़े डीलर बन जाएं, वो होलसेलिंग करें। किस रेट में आ रहा है, किस रेट में नहीं बिक रहा है, वो भी सोच रहा है, उसको भी बता देते हैं कि भैया इस बार चालीस रुपये स्कीम आई हुई है, वो उसमें उनतालीस रुपये काट के बेचना शुरू कर दिया। एक रुपये लेके पता नहीं चला उसको मिल रही है कि नहीं मिल रही है, कैलकुलेट हो ही नहीं पाता। इतना आसान थोड़ी ना है कि किसी भी चीज़ के एक एक पाँच पाई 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 मिला दी जाए। किसी भी पेंट कंपनियों की स्कीम मिलाना, पाई पाई एक एक पैसा मिलाना इतना आसान नहीं है। गिने चुने लोग जितने लोग भी काम कर रहे हैं उसमें केवल एक परसेंट लोग ऐसे होंगे जो पाँच पाँच पैसा किसी भी कंपनी से मिला सकते हैं। इतना आसान नहीं है आज के समय में किसी भी कंपनियों के स्कीम को कैलकुलेट करके अपने प्रॉफिट को मेंटेन करना। तो दोस्तों ये सब चीज़ें हैं। इस समय जो पेंट बिजनेस चल रहा है ना वो थोड़ा टफ है। नए बिजनेस में अगर पेंट बिजनेस पे आना चाहते हैं तो थोड़ा सोच समझ के आइए। फंड आपके पास होने चाहिए, जगह आपके होनी चाहिए, नए प्रोडक्ट की जानकारी होनी चाहिए। मार्केट का जो ट्रेंड समझने की बहुत ज़रूरत है कि आने वाले समय में कस्टमर क्या मांगेगा, कैसे मांगेगा, क्या चीज़ें चल सकता है, ये सब चीज़ें आपको जाननी बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप पेंट बिजनेस कर रहे हैं तो थोड़ा संभल के इस समय करिए, और अगर आप करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा ये चीज़ें देख लीजिए कितनी प्रॉफिट में काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। क्योंकि देखिए एक बिजनेस को चलाएंगे, जब आप अपने शॉप को ओपन करेंगे तो आपके यहाँ शॉप बॉय होंगे, बिजली का बिल होंगे, आपके खर्चे होंगे, बहुत सी चीज़ होंगे। इसको मेंटेन करने के बाद ही आप क्या बोलते हैं अपने को प्रॉफिट निकाल पाएंगे। ये सब चीज़ करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप अगर बिजनेस कर रहे हैं सोच समझ के मटेरियल लीजिए, जितना मटेरियल आपका बिक रहा है उतना लीजिए, जिससे सस्ता पड़ रहा है उससे लीजिए। कोशिश करिए कि सारे बिल को, सारे जो मटेरियल है वो कच्चे में मत लीजिए, वो जीएसटी बिल बनवा के लीजिए, क्योंकि मार्केट में इसी बीच में बहुत से लोग डुप्लीकेट मटेरियल भी बेच दे रहे हैं। बहुत से होलसेलर ऐसे हैं कि डुप्लीकेट मटेरियल को भी बेच दे रहे हैं। तो उसके लिए इसका सबसे सही है कि आपने हर बिल में आपको जीएसटी बिल ही लेना चाहे आप उसको दिखाइए या ना दिखाइए अपने यहाँ तो जीएसटी बिल पे ही आप मटेरियल लीजिए। तो कहने का मतलब ये है कि भाई पेंट बिज़नेस इस समय थोड़ा सा डगर कठिन है, बट ये है कि आने वाला समय बहुत अच्छा है और आने वाले समय में ये बिज़नेस हमेशा ग्रो करेगा, क्योंकि किसी घर को और लोगों को अपने घर को मेंटेन रखना है। आज नहीं करेंगे कल करेंगे, कल नहीं करेंगे परसों करेंगे, तो अपने आप को धैर्य बना के रखना है और कोशिश करना है कि अपने बिजनेस में प्रॉफिट मिलाए। एक डिब्बे को बेचें, ऐसा नहीं कि हम इसको दस रुपये माइनस में बेचें दें या हमारा पैसा एक महीने के बाद आएगा। एक महीने के बाद जो स्कीम का पैसा आएगा वो तो आपका एक्चुअल में प्रॉफिट आएगा कि नहीं आएगा वो बाद में देखा जाएगा। लेकिन अगर आपके बिल में जो आपका बिल है, बिल में जो उसकी कॉस्टिंग दस रुपये आ रही है तो उसको आपको ग्यारह रुपये का बेचना है। ऐसा नहीं कि वो कॉस्टिंग आ रही है दस रुपये और आपको बेच रहे हो सात रुपये कि तीन रुपये हमारा अगले महीने दस तारीख तक आ जाएगा, तो ऐसा होता नहीं है, इतना आसान है नहीं। तो इसलिए जो प्रॉफिट दिखाई पड़े उसी को पकड़ चलिए और इस चीज़ को मेंटेन करिए। आज दोस्तों वीडियो बड़ी हो गई है, अगर वीडियो पसंद आ रही है हमारी तो प्लीज़ मेरी मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, लोगों को शेयर कीजिए, बताइए कि मैंने एक ऐसा यूट्यूब चैनल बनाया है जिसमें कि हम पेंट बिजनेस और पेंट के बारे में बताते रहते हैं। आज अपने ब्लॉग में इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर आपके लिए कुछ नया लेकर आएंगे। आज इतने रखते हैं, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।